बहुत ही ज़्यादा घाटिया है वे यकिन के साथ गय सकता हूँ कि ये डाइनोसर से भी पुरा मेरा नाम है बियर बोल्ट और आज मैं आपको एक भट कहुए सेलानी की तरह बताओंगा कि हम खुद को ऐसे बीहर जंगल से जिन्दा कैसे बचा सकते हैं तो चलो चलते हैं और इस बीहर जंगल से बाहर निकलने की पॉसिस करते हैं यदि आप चाहतो हो खुद को एसे जंगल में ज्यादा देर तक जिंदा रखना तो उसके लिए सबसे पहले आपको कुछ खाने के लिए धोड़ना हो चलो चाहते हैं कि आपको पता है जंगल में इन पेड़ों पर बहुत सारी चीजे खाने के लिए होती हैं बस आपको पता होना चीए कि आप क्या खाना चाहतो है यहां मुझे कुछ नहीं मिला चलो आगे बढ़ते हैं इन पेड़ों पर मुझे भारपूर मात्रा में कीड़े और बकुड़े मिल सकते हैं यह यहां मिल सकते हैं, जिल सकी मुझे भारपूर प्रोटिन और विटामिन मिल सकते हैं, चलो आगे जलते हैं लेकिन आपको यहां पर खुरा धुंडने के दोरान थोड़ा सावधन और सतर क्रेन होगा, क्योंकि इस घने जंगल में बहुत सारी परजाती के साप पाए जाते, और उनी में से एक इसने खे जो की बहुत ही जादा दूरलप और विजित्र है, उसका नाम है उसामबरा वाइ इसकी रहना है, तो चलो मेरी पीछाओ, थोड़ा सावधनिस आईएगा, उसामबरा वाइनिस ने हवा में लहराती हुए एक पेड की डालिक की तरह दिखता है, और यह साब बहुत ही ज्यादा जहरी ला होता है, और इसका जहर हाइमो टक्सिक होता है, जिसके काटने पर प इसी सापो धोन रहा हूँ, बहुत ज्यादा फट चुका हूँ, मैं सापो को प्याच और लसन की तीखी गन बिल्कुल भी पसंद नहीं है, रुको मैं देखता हूँ, बिनी कल जा, मुझे लगता है कि कल साम को मैंने चखने में प्याच और लसन की चखने लिए थी, यह सब दरहसल बहुत ही ज्यादा सरमिले सोवबक होते है, यह दरहसल टंजैनिय, केनिय और मुझे लागोने पाया जाते हैं, यह देखी, इसको दरहसल लोंग हुन बिटल कहते हैं, जब मैं इसको इस पेर से निकालूँगा, तो यह पिस पेड़ की छाल को तक भी निकाल सकता है, सब से पहले मुझे जेप से चाह को निकलना होगा और यहां कुछ चेटी हैं इनको मैं अटा देता हूँ ताकि मुझे खाने में कोई पॉबलम ना हो और अब मैं इसको निकलता हूँ यह दरसल पेड़ की छाल तक को बे वाउ यह देखो ओ यह देख सकते हैं यह अभी मेरा आ कि इसको मैं कहां से खाऊं यह काफी चिप चिप चुपा हो चुका है और अब अब दरसल इसका टेस्ट बहुत ही ज्यादा घटिया है यह यह यकिन के साथ कह सकते हूँ कि यह डाइनोसर से भी पूराना लोंग होन बिटल था लोंग होन बिटल को चबा कर खाने से रहा हूँ कि शरीर में हिपोकेमपस अधिक सक्री होता है हिपोकेमपस मस्तिस का वह भाग होता है जो मनीश्यों की याद दास बढ़ाने में आहम भूमिका अदा करता है ठीक है अब मेरा नाश्ता हो गया है और मुझे अब जल्दी ही इस बीहड जंगल से बाहर निकलना होगा तो चल चल रहा है इसका स्वात मुझे परसान कर रहा है और मैं उन लकड बोकों की दावत नहीं बनना चाहता हूँ मुझे इस जंगल से निकलने के लिए सबसे पहले बिसा का ज्यान होना जरूरी है मैं इस बीहड जंगल से निकलने के लिए एक टक्निक का इस्तेमाल करना वाल उसके लिए मुझे यहां एक चाकू और एक लकड का तुकड़ा लेना होगा और मुझे उस चाकू पर लकड के टुकड़ी की परचाई देखनी होगी देखते हैं परचाई दिखती है या नहीं यहां साहत हलकी है और इधर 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 चलते हैं यहां देखो साहत यहां प तरफ जाना है चलो अगर यहां मुझे कोई नदी मिल जाते हैं तो मैं उस नदी के रास्तों के सहरे कहीं इस बिहड जंगल से बाहर जा सकता हूं किसी खुली जगा पर वहां देखिए वहां सायद पानी हो सकता है चलो चलते हैं यहां एक बहुत बड़ी नदी है और यह नदी मुझे इस रास्ता से इस बिहड जंगल से बाहर निकालने में मेरी मदद करेगी तो चलो चलते हैं सबसे पहले हम अपनी सरीर की गंद को थोड़ा सा दूर करने थे आजो चलते हैं